हेलो एवरीवन, मेरा नाम है Sandeep Das Gupta and welcome to Achieverly. हम लोगों ने क्लास सेवन एनसीईआरटी हिस्ट्री और जियोग्राफी कंप्लीट कर लिया है और आज से NCERT class 7 polity start करेंगे। आज हम लोग चैप्टर 1 से शुरू करेंगे। आपको हिस्ट्री और जियोग्राफी के प्लेलिस्ट का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो जो लोग हिस्ट्री और जियोग्राफी के वीडियोस को देखना चाहते हैं वहां से देख सकते हैं। मैं पढ़ाते हुए इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को स्टार मार्क करता हुआ चलूंगा, तो अगर आप बुक से पढ़ रहे हैं आप भी उन पॉइंट्स को स्टार मार्क कर लें, या फिर अगर आप नोट्स बना रहे हैं तो अपने नोट्स में उन पॉइंट्स को लिख लें, क्योंकि वहां से क्वेश्चन आने के चांसेस ज्यादा होते हैं। अगर आपको कुछ डाउट हो तो आप मुझसे कमेंट्स में पूछ सकते हैं या फिर आप मुझसे इंस्टाग्राम पे भी पूछ सकते हैं। इंस्टाग्राम का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। एनसीईआरटी की वेबसाइट से आप एनसीईआरटी के बुक्स को फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं, तो वहां से आप इस बुक को डाउनलोड कर लें और आज का लेक्चर देखने के बाद एक बार इस चैप्टर को पढ़ लें, जिससे कि आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो चलिए आज का लेक्चर अब शुरू करते हैं। चैप्टर 1 On Equality, समानता। हमारा जो पहला टॉपिक है वो है Equality In Indian Democracy, भारतीय लोकतंत्र में समानता। The Indian constitution recognises every person as equal. देखिए, हमारा भारतीय संविधान सब व्यक्तियों को इक्वल मानता है, समान मानता है, चाहे आप किसी भी रिलीजन के हो, किसी भी कास्ट के हो, किसी भी रेस के हो, या फिर आपका जेंडर कुछ भी हो, आप भारतीय संविधान की नजर में एक समान हैं। भारतीय संविधान सब व्यक्तियों को समान मानता है। This means that every individual in the country, including male and female persons from all castes, religions, tribes, educational and economic backgrounds are recognized as equals. हमारे देश का प्रत्येक व्यक्ति, चाहे वो किसी भी कास्ट, रिलीजन, ट्राइब को बिलोंग करता हो, चाहे वो स्त्री हो या पुरुष हो, इक्वल है, एक समान है। चाहे लोगों की इकोनॉमिकल बैकग्राउंड कुछ भी हो, अमीर हो या गरीब हो, एजुकेशनल बैकग्राउंड कुछ भी हो, मतलब कि शिक्षित हो या कम पढ़ा लिखा हो, भारतीय संविधान की नजर में सब इक्वल हैं, एक समान हैं। इसका अर्थ है कि देश के व्यक्ति, चाहे वे पुरुष हो या स्त्री, किसी भी जाति, धर्म, शैक्षिक और आर्थिक पृष्ठभूमि से संबंध रखते हों, वे सब समान माने जाएंगे। This is not to say that inequality ceases to exist. लेकिन हम ऐसा नहीं कह सकते कि इनइक्वलिटी देश में बिल्कुल खत्म हो गई है, क्योंकि जब हम अपने रियल लाइफ में आसपास की चीजों को देखते हैं तो हम पाते हैं कि इनइक्वलिटी अभी भी एग्जिस्ट करती है।
लेकिन इसके बाद भी हम ये नहीं कह सकते कि असमानता खत्म हो गई है। It doesn't, but at least in democratic India the principle of the equality of all persons is recognised. देखिए, इनइक्वलिटी खत्म नहीं हुई है, लेकिन भारतीय संविधान में सभी व्यक्तियों के इक्वलिटी के प्रिंसिपल्स को, समानता के सिद्धांत को रिकॉग्नाइज किया गया है। ये खत्म नहीं हुई है, लेकिन फिर भी कम से कम भारतीय संविधान में सब व्यक्तियों की समानता के सिद्धांत को मान्य किया गया है। While earlier no law existed to protect people from discrimination and ill treatment, now there are several that work to see that people are treated with dignity and as equals. देखिए, जहां पहले लोगों के साथ कास्ट, सेक्स, रिलीजियन, रेस के आधार पर डिस्क्रिमिनेशन, भेदभाव किया जाता था, दुर्व्यवहार किया जाता था और इन चीजों को रोकने के लिए भी कोई कानून नहीं था, लेकिन अब इक्वलिटी, समानता को सुनिश्चित करने के लिए अनेक कानून बनाए गए हैं ताकि देश के प्रत्येक व्यक्ति को सम्मान के साथ देश में रहने का हक दिया जाए, उनके साथ किसी भी प्रकार का भेदभाव ना हो और इक्वलिटी को मेंटेन किया जा सके। जहां पहले भेदभाव और दुर्व्यवहार से लोगों की रक्षा करने के लिए कोई कानून नहीं था, अब अनेक कानून लोगों के सम्मान तथा उनके साथ समानता के व्यवहार को सुनिश्चित करने के लिए मौजूद हैं। This recognition of equality includes some of the following provisions in the Constitution. समानता को स्थापित करने के लिए संविधान में जो प्रावधान हैं उनमें से कुछ निम्नलिखित हैं। First, that every person is equal before the law. What this means is that every person, from the president of the country to a domestic worker, has to obey the same laws. देखिए, लॉ, कानून के सामने प्रत्येक व्यक्ति एक समान है, चाहे वो व्यक्ति देश के राष्ट्रपति हो या फिर वो व्यक्ति एक डोमेस्टिक वर्कर हो, सबको कानून फॉलो करना पड़ेगा। प्रथम, कानून की दृष्टि में हर व्यक्ति समान है। इसका तात्पर्य यह है कि हर व्यक्ति को देश के राष्ट्रपति से लेकर घरेलू काम की नौकरी करने वाली महिला तक सभी को एक ही जैसे कानून का पालन करना है। Second, no person can be discriminated against on the basis of their religion, race, caste, place of birth और whether they are female और मेल। देखिए, किसी भी व्यक्ति के साथ उनके religion, race, caste, place of birth और जेंडर के बेसिस पे डिस्क्रिमिनेशन, भेदभाव नहीं किया जाएगा। दूसरा, किसी भी व्यक्ति के साथ उसके धर्म, जाति, वंश, जन्म स्थान और उसके स्त्री या पुरुष होने के आधार पर भेदभाव नहीं किया जा सकता।
Third, every person has access to all public places including playgrounds, hotels, shops and markets. All persons can use publicly available wells, roads and bathing ghats. देखिए, जितने भी पब्लिक प्लेसेस हैं, जैसे प्लेग्राउंड हो गया, होटल हो गया, शॉप और मार्केट्स हो गए, वहां पे हर व्यक्ति जा सकता है। आप किसी को होटल में ये बोल के आने से नहीं रोक सकते कि आप किसी सर्टेन रिलीजन को बिलोंग करते हैं इसीलिए आप अंदर नहीं आएंगे। और हर व्यक्ति पब्लिक यूज के लिए जो कुएं बने हैं, रोड्स बने हैं और बेदिंग घाट्स बने हैं, उनका उपयोग कर सकते हैं। लेकिन हमें यह ध्यान रखना चाहिए कि यहाँ पे पब्लिक प्लेसेस की बात की गई है। मान लीजिए कोई प्राइवेट प्रॉपर्टी है, जैसे कोई सोसाइटी का प्लेग्राउंड, अब कोई वहां घुसना चाहे जो वहां नहीं रहता हो तो उसे मना किया जा सकता है सिक्योरिटी रीजंस के वजह से। तीसरा, हर व्यक्ति सार्वजनिक स्थानों पर जा सकता है जिनमें खेल के मैदान, होटल, दुकानें और बाजार आदि सम्मिलित हैं। सब लोग सार्वजनिक कुओं, सड़कों और नहाने के घाटों का उपयोग कर सकते हैं। Fourth, untouchability has been abolished. चौथा, अस्पृश्यता का उन्मूलन कर दिया गया है। यह है आपका article 17। The two ways in which the government has tried to implement the equality that is guaranteed in the constitution is first through laws and second through government programs or schemes to help disadvantaged communities. देखिए, दो तरीकों से गवर्नमेंट ने संविधान में जो राइट टू इक्वलिटी, समानता के अधिकार के जो प्रोविजंस है उनको लागू किया है। पहला कानून लॉ के द्वारा और दूसरा गवर्नमेंट प्रोग्राम्स द्वारा, ताकि जो डिसएडवांटेज्ड कम्युनिटीज हैं उनकी मदद की जा सके। शासन ने संविधान द्वारा मान्य किए गए समानता के अधिकार को दो तरह से लागू किया है। पहला कानून के द्वारा और दूसरा सरकार की योजनाओं व कार्यक्रमों द्वारा सुविधाहीन समाजों की मदद करके। There are several laws in India that protect every person's right to be treated equally. Bharat में ऐसे अनेक कानून हैं जो हर व्यक्ति के इक्वलिटी, समानता के अधिकारों की रक्षा करते हैं। भारत में ऐसे अनेक कानून हैं जो व्यक्ति के समान व्यवहार प्राप्त करने के अधिकार की रक्षा करते हैं। In addition to laws, the government has also set up several schemes to improve the lives of communities and individuals who have been treated unequally for several centuries. देखिए, कानून के साथ साथ बहुत सारे गवर्नमेंट स्कीम्स चलते हैं जिससे उन व्यक्तियों और उन डिसएडवांटेज्ड कम्युनिटीज, मतलब कि सुविधाहीन समुदायों की मदद की जा सके जिनके साथ सदियों से भेदभाव होता आया है।
कानून के साथ साथ सरकार ने उन समुदायों जिनके साथ सैकड़ों वर्षों तक असमानता का व्यवहार हुआ है, उनका जीवन सुधारने के लिए अनेक कार्यक्रम और योजनाएं लागू की हैं। These schemes are to ensure greater opportunity for people who have not had this in the past. देखिए, ये स्कीम्स, ये जो गवर्नमेंट प्रोग्राम्स हैं, ये सुनिश्चित करते हैं, ये इंश्योर करते हैं कि जिन व्यक्तियों के पास पहले अपॉर्चुनिटीज नहीं थी उनको प्रॉपर अपॉर्चुनिटी मिले और उनके साथ कोई भेदभाव ना हो और उन्हें इक्वली ट्रीट किया जाए। ये योजनाएं ये सुनिश्चित करने के लिए चलाई गई हैं कि जिन लोगों को अतीत में अवसर नहीं मिले अब उन्हें अधिक अवसर प्राप्त हो। One of the steps taken by the government includes the midday meal scheme. ऐसा ही गवर्नमेंट द्वारा एक स्कीम लॉन्च किया गया जिसका नाम है मिड डे मील स्कीम। इस दिशा में सरकार द्वारा उठाया गया एक कदम है मध्याह्न भोजन की व्यवस्था। This refers to the programme introduced in all government elementary schools to provide children with cooked lunch. इस प्रोग्राम में जितने भी गवर्नमेंट एलिमेंट्री स्कूल्स हैं वहां बच्चों को लंच टाइम में भोजन दिया जाएगा। ये बहुत अच्छा इनिशिएटिव है और इस इनिशिएटिव से बहुत सारे पॉजिटिव आउटकम्स भी आए हैं। इस कार्यक्रम के अंतर्गत सभी सरकारी प्राथमिक स्कूलों के बच्चों को दोपहर का भोजन स्कूल द्वारा दिया जाता है। Tamil Nadu was the first state in India to introduce this scheme and in 2001 the Supreme Court asked all state governments to begin this program in their schools within 6 months. Tamil Nadu पहला स्टेट था जिसने स्कीम को सबसे पहले इंट्रोड्यूस किया था। फिर 2001 में सुप्रीम कोर्ट ने सारे स्टेट्स को इस स्कीम को 6 मंथ के अंदर लागू करने के लिए कहा। ये योजना भारत में सर्वप्रथम तमिलनाडु राज्य में प्रारंभ की गई और 2001 में उच्चतम न्यायालय ने सभी राज्य सरकारों को इसे अपने स्कूलों में 6 माह के अंदर आरंभ करने के निर्देश दिए। This programme has had many positive effects. इस कार्यक्रम के काफी सकारात्मक प्रभाव हुए। These include the fact that more poor children have begun enrolling and regularly attending school. देखिए, जिन बच्चों को खाना नहीं मिल रहा था वे स्कूल जाने लगे इस स्कीम के वजह से। गरीब बच्चे स्कूल जाने लगे रेगुलरली, इसी बहाने वे पढ़ने भी लगे, इससे उन्हें आगे बढ़ने का भी मौका मिलेगा। उदाहरण के लिए, दोपहर का भोजन मिलने के कारण गरीब बच्चों ने अधिक संख्या में स्कूल में प्रवेश लेना और नियमित रूप से स्कूल जाना शुरू कर दिया।
Teachers reported that earlier children would often go home for lunch and then not return to school. But now with the midday meal being provided in school, their attendance has improved. देखिए, टीचर्स बताते हैं कि इस स्कीम से पहले बच्चे लंच टाइम में घर जाते थे खाने के लिए, फिर वापस ही नहीं आते थे। मगर इस स्कीम के लागू होने के बाद उनको घर नहीं जाना पड़ता, इससे उनकी अटेंडेंस में भी सुधार आया है। शिक्षक बताते हैं कि पहले बच्चे खाना खाने घर जाते थे और फिर वापस स्कूल लौटते ही नहीं थे, परंतु अब जब से स्कूल में मध्याह्न भोजन मिलने लगा है, उनकी उपस्थिति में सुधार आया है। Their mothers who earlier had to interrupt their work to feed their children at home during the day now no longer need to do so. इन बच्चों की जो माताएं थी उनको अपना काम छोड़कर घर आना पड़ता था अपने बच्चों को खाना खिलाने के लिए, लेकिन इस स्कीम के बाद उन्हें अब ऐसा नहीं करना पड़ता। वे माताएं जिन्हें पहले अपना काम छोड़कर दोपहर को बच्चों को खाना खिलाने घर आना पड़ता था, अब उन्हें ऐसा नहीं करना पड़ता है। This program has also helped reduce caste prejudices because children of all castes in the school eat this meal together, and in quite a few places Dalit women have been employed to cook the meal. देखिए, सारे बच्चे एक जगह बैठ के साथ में लंच करते हैं, खाना खाते हैं, तो ये कास्ट प्रेजुडिस, जातिगत पूर्वाग्रहों को कम करने में भी मदद करता है। अमीर गरीब का भेदभाव भी मिट जाता है क्योंकि सारे बच्चे एक साथ पढ़ते हैं, खाना खाते हैं। खाने को बनाने के लिए दलित महिलाओं को एम्प्लॉयमेंट मिलता है, इससे भी कास्ट प्रेजुडिस कम होता है। इस कार्यक्रम से जातिगत पूर्वाग्रहों को कम करने में भी सहायता मिली है क्योंकि स्कूल में सभी जातियों के बच्चे साथ-साथ भोजन करते हैं और कुछ स्थानों पर तो भोजन पकाने के लिए दलित महिलाओं को काम पर रखा गया है। The midday meal program also helps reduce the hunger of poor students who often come to school and cannot concentrate because their stomachs are empty. देखिए, मिड डे मील से हंगर को कम करने में भी मदद मिलेगी क्योंकि एक टाइम बच्चे श्योर रहेंगे कि उन्हें भोजन मिलेगा और पेट भरा होगा तो पढ़ाई भी अच्छे से कर सकेंगे क्योंकि भूखे पेट पढ़ाई में कंसंट्रेशन नहीं बनता है। मध्याह्न भोजन कार्यक्रम ने निर्धन विद्यार्थियों की भूख मिटाने में भी सहायता की है जो प्रायः खाली पेट स्कूल आते हैं और इस कारण पढ़ाई पर ध्यान केंद्रित नहीं कर पाते। While government programs play an important role in increasing equality of opportunity, there is much that still needs to be done. देखिए, इन गवर्नमेंट प्रोग्राम्स ने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है इक्वलिटी और अपॉर्चुनिटी को बढ़ाने में, लेकिन अभी भी बहुत कुछ करना बाकी है, बहुत सारी चीजों में इंप्रूवमेंट करना है हमें।
यद्यपि शासकीय कार्यक्रम अवसरों की समानता बढ़ाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे हैं, किंतु अभी भी बहुत कुछ करने की आवश्यकता है। While the midday meal program has helped increase the enrollment and attendance of poor children in school, there continues to be a big difference in our country between schools that the rich attend and those that the poor attend. देखिए, मिड डे मील प्रोग्राम ने स्कूल में गरीब बच्चों के अटेंडेंस को इंक्रीज किया है, लेकिन एक बहुत बड़ा डिफरेंस हमें देखने को मिलता है जब हम गवर्नमेंट स्कूल और प्राइवेट स्कूल की बात करते हैं। प्राइवेट स्कूल में अमीर घरों के बच्चे पढ़ने जाते हैं। इन स्कूल्स में बहुत सारे फैसिलिटीज होती हैं, रिसोर्सेज होते हैं, चीज़ों को समझाने के अलग-अलग तरीके होते हैं, स्लाइड शो के द्वारा, एनिमेशंस के द्वारा, लैब में प्रैक्टिकल करवा के चीज़ों को समझाया जाता है। तो ये फर्क हमें देखने को मिलता है। मध्यान्ह भोजन कार्यक्रम ने निर्धन बच्चों का स्कूलों में प्रवेश और उनकी उपस्थिति तो बढ़ा दी है, लेकिन फिर भी इस देश में वे स्कूल जहां अमीरों के बच्चे जाते हैं उन स्कूलों से बहुत अलग है जहां गरीबों के बच्चे पढ़ते हैं। Even today there are several schools in the country in which Dalit children are discriminated against and treated unequally. आज भी हमें कई स्कूल ऐसे देखने को मिलते हैं जहां दलित बच्चों के साथ डिस्क्रिमिनेशन, भेदभाव किया जाता है, उन्हें बुली किया जाता है, इक्वल नहीं ट्रीट किया जाता, उनके साथ सम्मान के साथ व्यवहार नहीं किया जाता। आज भी देश में कई स्कूल हैं जिनमें दलित बच्चों के साथ भेदभाव और असमानता का व्यवहार किया जाता है। These children are forced into unequal situations in which their dignity is not respected. इन बच्चों को ऐसी स्थिति, ऐसी सिचुएशंस में डाला जाता है जहां उनके डिग्निटी की, सम्मान की रक्षा नहीं हो पाती है। इन बच्चों को ऐसी असमान स्थितियों में ढकेला जाता है जहां उनके सम्मान की रक्षा नहीं हो पाती है। This is because people refuse to think of them as equal even though the law requires it. ऐसा इस वजह से होता है क्योंकि लोग उन्हें इक्वल ट्रीट नहीं करते कानून बनने के बाद भी। पढ़े लिखे लोग भी ऐसा व्यवहार करते हैं, आप न्यूज वगैरह में भी देखते होंगे। ऐसा इसलिए है क्योंकि कानून बन जाने के बाद भी लोग उन्हें समान समझने से इनकार कर देते हैं। Even though persons are aware that discrimination is against the law, they continue to treat people unequally on the basis of their caste, religion, disability, economic status and because they are women. लोगों को पता है कि भेदभाव करना कानून के खिलाफ है, फिर भी लोग caste, religion, race, disability, economic status या फिर जेंडर के बेसिस पे भेदभाव करते हैं। यद्यपि लोग ये जानते हैं कि भेदभाव का व्यवहार कानून के विरुद्ध है, फिर भी वे जाति, धर्म, अपंगता, आर्थिक स्थिति और महिला होने के आधार पर लोगों से असमानता का व्यवहार करते हैं।
One of the main reasons for this is that attitudes change very slowly. इसका मेन रीजन ये है कि किसी भी चीज को लेके जो एटीट्यूड हमारा बना होता है उसे चेंज होने में समय लगता है, धीरे-धीरे चेंज होता है। आप कहाँ रहते हैं, आपके आसपास का एनवायरनमेंट कैसा है, इस पे भी डिपेंड करता है। क्योंकि आप चाहे बहुत पढ़े लिखे हो, आपके पास बहुत सारी डिग्री हो, लेकिन अगर आपके आसपास के लोग, आपके आसपास का एनवायरनमेंट रूढ़िवादी सोच रखता होगा तो उसका इफेक्ट आप पर भी दिखेगा। इसलिए सोच बदलने की जरूरत है। जब हमारी सोच बदलेगी तो हम अपने नेक्स्ट जनरेशन को सही चीजें सिखा पाएंगे। इसका मुख्य कारण यह है कि दृष्टिकोण में बहुत धीरे-धीरे परिवर्तन आता है। It is only when people begin to believe that no one is inferior and that every person deserves to be treated with dignity that present attitudes can change. देखिए, प्रेजेंट एटीट्यूड तभी चेंज होगा जब हम सामने वाले को इंफीरियर, अपने से कमतर समझना बंद करेंगे और उन्हें अपने बराबर मानेंगे, उनके साथ सम्मान के साथ व्यवहार करेंगे। वर्तमान दृष्टिकोण को बदलना तभी संभव है जब लोग ये विश्वास करने लगे कि कोई भी कमतर नहीं है और हर व्यक्ति सम्मानजनक व्यवहार का अधिकारी है। Establishing equality in a democratic society is a continuous struggle and one in which individuals as well as various communities in India contribute to. Democratic society में इक्वलिटी एस्टैब्लिश करना, समानता स्थापित करना एक कंटिन्यूअस स्ट्रगल है, सतत संघर्ष है, जिसमें भारत के प्रत्येक व्यक्ति और समुदायों को अपनी जिम्मेदारी निभानी होगी। देखिए, इक्वलिटी एक डायनेमिक कॉन्सेप्ट है। जैसे जैसे दुनिया बदल रही है, जैसे जैसे रिक्वायरमेंट्स चेंज हो रहे हैं, अर्बनाइजेशन हो रही है, सोशियो इकोनॉमिक क्षेत्र में चेंजेस आ रहे हैं, लोगों की एस्पिरेशंस बढ़ रही है, वैसे वैसे हमें न्यू स्टेप्स लेने पड़ेंगे टू इंश्योर इक्वलिटी मेंटेन रहे सभी व्यक्तियों के लिए। ये ऐसा स्ट्रक्चर नहीं है जो स्टैटिक है, जो रुक गया है। ये चेंजेस रोज आएंगे। गवर्नमेंट को, हमको वैसे ही रेस्पॉन्ड करना पड़ेगा और ये इंश्योर करना पड़ेगा कि हम इक्वलिटी के प्रिंसिपल्स को मेंटेन करें और सबके साथ सम्मान के साथ व्यवहार करें। प्रजातंत्रीय समाज में समानता स्थापित करना एक सतत संघर्ष है जिसमें व्यक्तियों और विभिन्न समाजों को सहयोग देना है। अब जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो है issues of equality in other democracies, अन्य लोकतंत्रों में समानता के मुद्दे। You are probably wondering whether India is the only democratic country in which there is inequality and where the struggle for equality continues to exist. शायद आप सोच रहे होंगे कि क्या भारतीय लोकतंत्र ही ऐसा है जहां असमानता का अस्तित्व है और जहां समानता के लिए संघर्ष जारी है।
The truth is that in many democratic countries around the world, the issue of equality continues to be the key issue around which communities struggle. दुनिया में ऐसी बहुत सारी डेमोक्रेटिक कंट्रीज हैं जहां इक्वलिटी के इश्यूज पे आज भी स्ट्रगल जारी है। सच तो ये है कि संसार के अधिकांश लोकतंत्रीय देशों में समानता के मुद्दे पर विशेष रूप से संघर्ष हो रहे हैं। So for example, in the United States of America, the African American whose ancestors were the slaves who were brought from over Africa continue to describe their lives today as largely unequal. USA की जब हम बात करते हैं तो वहां पे जो आज अफ्रीकन अमेरिकन लोग रहते हैं उनके पूर्वज स्लेव्स थे, गुलाम थे, उन्हें अफ्रीका से लाया गया था और उनके साथ बहुत बुरा व्यवहार किया जाता था। स्लेवरी धीरे धीरे खत्म हुई, लेकिन स्लेवरी खत्म होने के बाद भी आज भी जो अफ्रीकन अमेरिकन वहां पे रहते हैं वो बताते हैं कि उनको इनइक्वलिटी फेस करनी पड़ती है। उदाहरण के लिए संयुक्त राज्य अमेरिका में अफ्रीकी अमेरिकन लोग जिनके पूर्वज गुलाम थे और अफ्रीका से लाए गए थे, वे आज भी अपने जीवन को मुख्य रूप से असमान बताते हैं। This despite the fact that there was a movement in the late 1950s to push for equal rights for African Americans. 1950s के दशक में अफ्रीकन अमेरिकन्स को इक्वल राइट्स, समान अधिकार दिलाने के लिए आंदोलन किए गए थे। उसके बाद भी उनको असमानता, इनइक्वलिटी फेस करनी पड़ती है। जबकि 1950 के अंतिम दशक में अफ्रीकी अमेरिकनों को समान अधिकार दिलाने के लिए आंदोलन हुआ था। Prior to this, African Americans were treated extremely unequally in the United States and denied equality through law. इसके पहले उनके साथ बहुत बुरा व्यवहार किया जाता था, उनके साथ असमान व्यवहार किया जाता था, उन्हें कानून के द्वारा भी इक्वलिटी नहीं दी जाती थी। इससे पहले अफ्रीकी अमेरिकनों के साथ संयुक्त राज्य में बहुत असमानता का व्यवहार होता था और कानून भी उन्हें समान नहीं मानता था। For example, when travelling by bus, they either had to sit at the back of the bus or get up from their seat whenever a white person wished to sit. पहले जब अफ्रीकन अमेरिकन्स बस से ट्रैवल करते थे तो उन्हें बस में पीछे बैठना पड़ता था और अगर कोई वाइट पर्सन बस में आता था तो उन्हें अपनी सीट छोड़नी पड़ती थी। उदाहरण के लिए बस से यात्रा करते समय उन्हें बस में पीछे बैठना पड़ता था या जब कोई गोरा आदमी बैठना चाहे उन्हें अपनी सीट से उठ जाना पड़ता था। Rosa Parks was an African American woman Tired from a long day at work, she refused to give up her seat on a bus to a white man on December 1, 1955. Rosa Parks एक अफ्रीकी अमेरिकन महिला थी। 1 दिसंबर 1955 को दिन भर काम करके थक जाने के बाद बस में उन्होंने अपनी सीट एक गोरे व्यक्ति को देने से मना कर दिया। Her refusal that day started a huge agitation against the unequal ways in which African Americans were treated and which came to be known as the civil rights movement. उन्होंने रिफ्यूज किया तो इससे मूवमेंट स्टार्ट हुआ, आंदोलन शुरू हुआ। उसे सिविल राइट्स मूवमेंट, नागरिक अधिकार आंदोलन के नाम से जाना गया। उस दिन उनके इनकार से अफ्रीकी अमेरिकनों के साथ असमानता को लेकर एक विशाल आंदोलन प्रारंभ हो गया, जो नागरिक अधिकार आंदोलन कहलाया। The Civil Rights Act of 1964 prohibited discrimination on the basis of race, religion और नेशनल ओरिजिन। 1964 में सिविल राइट्स एक्ट पास हुआ और डिस्क्रिमिनेशन को प्रोहिबिट किया गया on the basis of race, religion और नेशनल ओरिजिन। 1964 के नागरिक अधिकार अधिनियम ने नस्ल, धर्म और राष्ट्रीय मूल के आधार पर भेदभाव का निषेध कर दिया। It also stated that all schools would be open to African American children and that they would no longer have to attend separate schools specially set up for them. इसमें यह भी बोला गया कि अफ्रीकन अमेरिकन बच्चों के लिए सारे स्कूल ओपन होंगे। पहले उनको अलग स्कूल में पढ़ना होता था, मगर अब वे वाइट बच्चों के साथ एक स्कूल में पढ़ सकेंगे। इसने ये भी कहा कि अफ्रीकी अमेरिकन बच्चों के लिए सब स्कूलों के दरवाजे खोले जाएंगे और उन्हें उन अलग स्कूलों में नहीं जाना पड़ेगा जो विशेष रूप से केवल उन्हीं के लिए खोले गए थे। However, despite this, a majority of African Americans continue to be among the poorest in the country. इन सब के बावजूद मेजोरिटी ऑफ अफ्रीकन अमेरिकन्स आज भी पुअर है, गरीब है, क्योंकि उन्हें आज भी इनइक्वलिटी फेस करनी पड़ती है। इतना होने के बावजूद भी अधिकांश अफ्रीकी अमेरिकन गरीब हैं। Most African American children can only afford to attend government schools that have fewer facilities and poorly qualified teachers as compared to white students who either go to private schools or live in areas where the government schools are as highly rated as private schools. African American बच्चे सिर्फ गवर्नमेंट स्कूल में ही जा पाते हैं, वहां फैसिलिटीज भी कम होती है और टीचर्स भी उतने क्वालिफाइड नहीं होते, जबकि वाइट बच्चे प्राइवेट स्कूल में जाते हैं या फिर वैसे गवर्नमेंट स्कूल में जाते हैं जहां पे फैसिलिटीज भी बहुत अच्छी होती हैं और टीचर्स भी अच्छे होते हैं।
अधिकतर अफ्रीकी अमेरिकन बच्चे केवल ऐसे सरकारी स्कूलों में प्रवेश लेने की ही सामर्थ्य रखते हैं जहां कम सुविधाएं हैं और कम योग्यता वाले शिक्षक हैं, जबकि गोरे विद्यार्थी निजी स्कूलों में जाते हैं या उन क्षेत्रों में रहते हैं जहां के सरकारी स्कूलों का स्तर निजी स्कूलों जैसा ही ऊंचा है। अब हम लोग का नेक्स्ट टॉपिक है Challenge Of Democracy, लोकतंत्र की चुनौती। No country can be described as being completely democratic. देखिए, किसी भी देश को पूरी तरीके से डेमोक्रेटिक, लोकतांत्रिक नहीं कहा जा सकता। किसी भी देश को पूरी तरह से लोकतंत्रीय नहीं कहा जा सकता। There are always communities and individuals trying to expand the idea of democracy and push for a greater recognition of equality on existing as well as new issues. हर देश में ऐसे लोग हैं, ऐसे कम्युनिटीज हैं जो डेमोक्रेसी को एक नया मतलब देते हैं और उसके आइडियाज को, प्रिंसिपल्स को और एक्सपैंड करते हैं और अधिक से अधिक इक्वलिटी की मांग करते हैं। हमेशा से ही ऐसे समुदाय और व्यक्ति होते हैं जो लोकतंत्र को नए अर्थ देते हैं और अधिक से अधिक समानता लाने के लिए नए-नए सवाल उठाते हैं। Central to this is the struggle for the recognition of all persons as equal and for their dignity to be maintained. Equality establish करना एक कंटिन्यूअस स्ट्रगल है जिसमें हर एक इंडिविजुअल और कम्युनिटीज को अपनी जिम्मेदारी निभानी पड़ेगी और ये इंश्योर करना पड़ेगा कि इक्वलिटी के प्रिंसिपल्स मेंटेन रहे और सबके साथ सम्मानजनक व्यवहार हो। इसके केंद्र में वो संघर्ष है जो सब व्यक्तियों को समानता और सम्मान दिलाने का पक्षधर है। तो फ्रेंड्स, इसी के साथ हम लोग का ये चैप्टर यहाँ पे समाप्त होता है। मैं आशा करता हूँ कि आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। अगर आपको फिर भी कुछ डाउट है तो आप मुझसे कमेंट्स में पूछ सकते हैं या फिर आप मुझसे इंस्टाग्राम पे भी पूछ सकते हैं। वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट लेक्चर में। गुड डे टू एवरीवन। जय हिंद।